पर पर पंच फस सकता है क्योंकि दोनों का दावा अपनी जगा मजबूत है लेकिन मौका किसी एक को मिलेगा खतौली जीत के बाद आरेलडी निकाय चुनाव को लेकर एक ऐसा चक्र व्यू रचने जा रही है जिसमें बीजेपी फसकर रह जाए लेकिन आरेलडी के इस फ्लान ने सपा को टेंशन में डाल दिया है उसकी वज़ा भी बड़ी है आरेलडी मेरट की मेर सीट पर अपना मजबूत दावा जता रही है इतना ही नहीं छे नगर पंचात और मवाना नगर पालिका पर भी आरेलडी के दावों ने सपाईयों गिनीन दुड़ा डाली खतौली में जो गडवंदन को जीत मिली उसके बाद आरेलडी में दावेदारों की फिहरिस्त लंबी हो चली है मेर के 12 दावेदार और मेरट नगर निगम की 90 वार्डों के लिए अब तक 70 से ज्यादा आवेदन आ चुके है जिससे आरलडी खेमे में उत्साहा दिखाई दे रहा है और दावेदारों का आना अभी भी जा रही है मेरट मेर अरलडी के कार्याले पर हर रोज सुबह से ही टिकेट मागने वालों की भीड़ लग जाती है मेर सीट पर आरलडी का मजबूत दावा है और इस पर आरलडी और सपा में घमसान हो सकता है आरलडी ने गोपनिये बैठक कर मेर सीट पर दावा जताया है और जिन नगर पंचातों में और नगर पालिका पर भी दावा ठोका है उनकी रिपोर्ट जैन चौधरी को भेजती है मेरत में हुई गोपनिये बैठक में ये बड़ा प्लैन बना है उसमें साथ आरलडी के विधायक शेत्री अध्यक्ष राष्टिये महा सचिव शेत्री अध्यक्ष पूर्वसांसात पर्यवेक्षक कमीटी के सदस्य भी थे बस यही गुपचु प्लान सपा की धड़कने बड़ा रहा है नभी वार्डो वाली मेरत नगर निगम में आरलडी बड़ी कमाल की उमीद लगाए बैठी है नगर पंचात की बात करें तो किठोर, दौराला, करनावल, हर्रा, सिवाल, खास और नगर पंचात, खिवाई और नगर पाली का मवाना पर भी आरलडी अपना प्रत्याशी मेदान में उतारना चाहती है हस्तिनापूर, परिक्षिदगर, लावर, खरकोदा, पलावदा और शाजापूर, नगर पंचात और एक नगर पाली का सरधना शामिल है मेरट मेर सीट पर सपा का दावा भी मजबूत है जहां एक तरफ सपा विधायक, अतुल प्रधान अपनी पत्नी के लिए टिकेट मांग रही है तो सपा से शहर विधायक, रफीक अंसारी भी अपनी पत्नी को चुनाव लडाना चाहते है आरलडी का अपना दावा है और सपा का अपना फैसला जयनत और अखिलेश को बैट कर करना है लेकिन जिन सीटों पर आरलडी ने अपना दावा ठोका है उसमें मेर सीट पर सबसे बड़ा पेच फसा है